Hello guys, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? तो गाइस, जैसे कि आप लोगों को पता होगा, कल मैंने आपके लिए एक वीडियो डाली थी, उसमें मैंने आपको बताया था कि आपको प्रैक्टिस कैसे करनी है। इसके साथ साथ मैंने आपको बताया था कि आप जब भी शुरू करो तो आपको टेन वर्ड्स रोज़ याद करने हैं, ठीक है। और उन टेन वर्ड्स का आपको रोज़ अपनी कॉन्वर्सेशन, अपनी स्टोरीज़ में आपको उनका यूज़ करना है, ताकि आप उनको कभी भी ना भूलो। और आपको इसी तरह से रोज़ करना है, रोज़ आपको टेन वर्ड्स याद करने हैं और इसी तरह से जितने वर्ड्स आपके पास होते जाएंगे उन वर्ड्स को आपको अपनी स्टोरीज़ के अंदर, अपनी कॉन्वर्सेशन के अंदर आपको कैसे भी कैसे उनका यूज़ करना है। तो आज से ही आप इसे शुरू कर दीजिए। तो आज मैं आपके लिए दस वर्ड्स लेके आई हूँ जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपकी डेली कॉन्वर्सेशन में। तो चलिए आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, फर्स्ट वर्ड है रैपिडली। इसका मतलब होता है शीघ्रता से या फिर तेज़ी से। कोई भी काम तेज़ी से होना या फिर जल्दी से होने के लिए हम रैपिडली का यूज़ करते हैं। जैसे सेंटेंसेस कैसे बनेंगे, मेरा वेट तेज़ी से बढ़ रहा है, या फिर जनसंख्या तेज़ी से बढ़ रही है, या फिर कोरोना के जो मरीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं या तेज़ी से बढ़ रहे हैं या फिर घट रहे हैं, तो हमें वहाँ पे रैपिडली का यूज़ करना है। टू है डिबेट, इसका मतलब होता है बहस या फिर विवाद, ठीक है। थ्री है परसीव, इसका मतलब होता है अंडरस्टैंड, समझना, महसूस करना या फिर अनुभव। इससे रिलेटेड जो एग्जाम्पल हैं वो मैंने एंड में दिए हैं, तो आप अच्छे से देख लीजिएगा उनको। फोर्थ है कस्टमाइज, इसका मतलब होता है अपने हिसाब से किसी चीज़ को बनाना, अपनी रुचि के हिसाब से या अपने हिसाब से। पॉइंट नंबर फाइव है रिपेंट या फिर रिग्रेट, जिसका मतलब होता है पछतावा या फिर पश्चाताप करना। पॉइंट नंबर सिक्स है राउंड द क्लॉक, जिसका मतलब होता है दिन रात या फिर चौबीसों घंटे। सेवन है इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स, जिसका मतलब होता है खुद को हीन भावना, अपने आप से मतलब किसी भी चीज़ को लेकर हीन भावना आना, समझना, उसको बोलते हैं इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स। इसका उल्टा होता है सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स, जिसका मतलब होता है श्रेष्ठ भावना समझना, मतलब दूसरे से खुद को ज़्यादा ही अच्छा समझना, सुपीरियर समझना, ठीक है। अपराइट मीन्स होता है ऑनेस्ट, ईमानदार, सीधा, सच्चा या फिर खरा आदमी। एमिएबल मीन्स होता है मिलनसार, सौम्य या फिर सुशील, सच्चा इंसान। तो अब इन सब का हम टेन वर्ड्स का हम कैसे यूज़ करेंगे, तो आइए देखते हैं। सेम इसी तरह से आपको करना है अपनी कॉन्वर्सेशन में। तो चलिए आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, फर्स्ट सेंटेंस है मेरा वजन तेजी से बढ़ रहा है। तो गाइस, अब आपको टेंस का बहुत अच्छे से नॉलेज हो गया है, तो आपको पता है ये कौन से टेंस का सेंटेंस है। ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का सेंटेंस है। इज एम आर के बाद वर्ब में आई एन जी फॉर्म। मगर यहाँ पे हम टेंस को क्लियर नहीं करना चाहते हैं, यहाँ पे हम जो भी वर्ड्स हमने अभी सीखे हैं उनको हम यूज़ करना सीखेंगे। तो my weight is increasing rapidly, मेरा वजन तेज़ी से बढ़ रहा है। अपने लुक्स को देखकर मुझे बहुत हीन भावना होती है। तो अपनी किसी भी चीज़ को लेकर अगर आपको हीन भावना होती है तो वहाँ पे हमें क्या यूज़ करना है, इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स का हमें यूज़ करना है। तो कैसे करेंगे इसको solve? I have a lot of inferiority complex about my looks. मैं जल्दी से अपने वजन को कम करना चाहती हूँ। कोई भी काम करना चाहती हूँ तो हमें वांट टू का यूज़ करना होता है, ये आपको पता है, ये हमारा मॉडल वर्ब है। तो कैसे करेंगे? I want to reduce my weight fast. मैं अपने वजन को जल्दी से क्या करना चाहती हूँ? कम करना चाहती हूँ। अनु पहले मुझसे भी मोटी थी, ये आपका पास्ट का सेंटेंस है और क्या है? स्टेट ऑफ बीइंग है। ये किसी की दशा, किसी की स्थिति के बारे में बता रहा है कि वो कैसी थी, मोटी थी। Anu was fatter than me earlier. तो अनु पहले मुझसे भी मोटी थी, मगर उसने अपने वजन को कम करने के लिए दिन रात मेहनत की। तो दिन रात के लिए हमें राउंड द क्लॉक का यूज़ करना है या फिर आप डे एंड नाइट का यूज़ कर सकते हो। और ये कौन सा टेंस का सेंटेंस है? ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है। रूल आपको पता है क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म। तो कैसे सॉल्व होगा? But she worked hard day and night, और इसकी जगह पे आप राउंड द क्लॉक का भी यूज़ कर सकते हो। Round the clock to reduce his weight. तो उसने अपने वेट को कम करने के लिए दिन रात मेहनत की, मगर अब वह बहुत फिट हो गई है। But now she is very fit. मगर अब वह खुद को दूसरों से ज़्यादा समझती है या फिर बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ समझती है। तो now she consider, consider means होता है समझना। यहाँ पे आप परसीव का भी यूज़ कर सकते हो। परसीव मैंने होता है समझना, जो वर्ड हमने अभी सीखा है। तो वो समझती है हर सेल्फ, खुद को सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स, मतलब सर्वश्रेष्ठ, सबसे अच्छा, टू अदर्स, दूसरों से ज़्यादा ही समझती है वो अपने आप को। मैं उन लोगों से नफरत करती हूँ जो अपने आप को दूसरों से अच्छा समझते हैं, उच्च समझते हैं या सर्वश्रेष्ठ समझते हैं। मैं उन लोगों से नफरत करती हूँ। तो आई हेट दोज पीपल, मैं उन लोगों से नफरत करती हूँ हु कंसीडर, जो अपने आप को समझते हैं, थिम सेल्फ, खुद को, सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स टू अदर्स, जो अपने आप को क्या समझते हैं, बहुत ज़्यादा सर्वश्रेष्ठ समझते हैं। मैं उन लोगों से नफरत करती हूँ। आई लाइक अपराइट पीपल, मुझे ईमानदार लोग पसंद हैं। I love talking to amiable people, मुझे मिलनसार लोगों से बात करना अच्छा लगता है। एमिएबल मीन्स होता है मिलनसार, यहाँ पे आप फ्रेंडली का भी यूज़ कर सकते हो। इट इज़ माई चॉइस या फिर this is my choice and I will never repent it, और मैं इसके लिए कभी भी नहीं पछताऊंगी, यह मेरी पसंद है। और रिपेंट की जगह पे आप रिग्रेट का भी यूज़ कर सकते हो। रिपेंट मीन्स होता है पछताना। You can easily perceive what do you I want to say, आप आसानी से समझ सकते हो कि मैं क्या बोलना चाहती हूँ या फिर क्या कहना चाहती हूँ। तो आपने देखा वो जो टेन वर्ड्स थे उनका मैंने कैसे यूज़ किया। अपनी एक जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू था उस लड़की के प्रति जो अन्नू है उसके प्रति, तो मैंने वो बताया। तो उसमें मैंने ये सारे जितने भी वर्ड्स आपको बताए टेन वर्ड्स, उनका मैंने यूज़ किया है। तो सेम आपको भी सेम ऐसे ही करना है। कल आपको फिर से नए टेन वर्ड्स सीखने हैं और फिर उसके बाद आपके पास ट्वेंटी वर्ड्स हो जाएंगे। फिर ट्वेंटी वर्ड्स पे बेस्ड आपको फिर से कोई अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखना है, सो that आप इन टेन वर्ड्स को, ट्वेंटी वर्ड्स को कभी भी ना भूलो। ऑलराइट, सो गाइस इसी तरह से प्रैक्टिस करते रहिए। God bless you, take care, bye bye.